देखिए, जब मोदी जी पहला बार जीते थे तो हेमसागर और मालदा का एक क्रॉस मोदी वन निकाले थे हम चौदह में। और ये जब मोदी जी दूसरी बार जीते 2019 में तो मोदी टू हम जो है उस समय लंच किया गया 19 में, और इसका नाम मोदी टू है।
नमस्कार, मैं प्रेरणा, आप देख रहे हैं ek news 24। वैसे तो आपने मोदी के बहुत सारे फैन देखे होंगे। आपने देखा होगा कि कोई मोदी नाम का टैटू कराता है तो कोई मोदी नाम ही रख लेता है, लेकिन इसी कड़ी में एक अनोखा फैन बिहार के भागलपुर से निकलकर सामने आया है, जिसकी चर्चाएं होने लगी है। दरअसल हो भी क्यों ना, ये मोदी का सच्चा फैन प्रतीत जो हो रहा है। अब आप सोचेंगे कि ऐसा इसने क्या खास कर दिया है, तो जी हाँ, मोदी के इस फैन ने मोदी के नाम का आम ही उगा दिया है। उन्होंने क्रॉस ब्रीड करके मोदी नाम के आम को उगाया है, जिसके बाद बता दें कि वो चर्चाओं में बने हुए हैं। दरअसल जब पहली बार मोदी जीत कर आए तो उन्होंने मोदी आम उगाया। दूसरी बार जब मोदी जीत कर आए तो उन्होंने मोदी टू नाम का आम उगाया, जिसके बाद से पूरे इलाके में वो चर्चा के विषय बन गए हैं। वैसे तो प्रधानमंत्री मोदी के बहुत सारे फैन हैं, लेकिन Mango Man Ashok Chaudhari की बात ही कुछ और है। बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी के प्रति खास दीवानगी देखने को मिलती है। दरअसल अशोक चौधरी ने एक आम का उत्पादन किया जिसका नाम मोदी रखा। बता दें कि पीएम मोदी जब पहली बार 2014 में जीत हासिल किए तो अशोक चौधरी ने उस समय दो आमों का क्रॉस ब्रीड करके एक आम का उत्पादन किया जिसका नाम रखा मोदी आम। और 2019 में जब वो फिर से जीते तो दो आम का क्रॉस कर एक नया आम का उत्पादन किया जिसका नाम रख दिया मोदी टू। दोनों पेड़ों में इस बार जबरदस्त आम का उत्पादन हुआ है। मोदी आम पूरा हरा है तो वहीं पर मोदी टू आम पूरी तरह से लाल है। अशोक चौधरी ने बताया कि पहली बार उसने 2014 में आम का उत्पादन किया जिसका नाम रखा मोदी आम। फिर उसने 2019 में एक आम का उत्पादन किया जिसका नाम रखा मोदी टू। 2024 में अगर वो फिर से जीतते हैं, जो कि तय है, अशोक चौधरी के अनुसार ये तय है कि वो 2024 में जीतेंगे। इसके बाद फिर से नया आम का उत्पादन होगा जिसे मोदी थ्री नाम दिया जाएगा। मोदी टू आम का पेड़ बहुत छोटा है, लेकिन इस बार भारी मात्रा में उत्पादन होगा, ऐसे कयास लगाए हैं उन्होंने। उन्होंने ये भी बताया है कि 2021 में जब पहली बार इसका उत्पादन हुआ तो आम की चर्चा हुई, तब से अब तक कई राज्यों के लोग इस पेड़ को लेकर अपने साथ चले गए हैं। हम आपको बताते हैं कि सुल्तानगंज महिषी निवासी अशोक चौधरी मैंगो मैन के नाम से बेहद प्रसिद्ध है। वो कई एकड़ में आम का उत्पादन भी कर रहे हैं। अब बता दें कि जर्दालू आम को 2018 में जीआई टैग दिलवाने वालों में इनका योगदान रहा है। 2007 से लेकर अब तक प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति को जर्दालू आम इनके बगान से भेजा जाता रहा है। अशोक चौधरी जर्दालू आम संगठन के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो चलिए एक बार आपको सुनाते हैं कि Mango Man Ashok Chaudhari इस बारे में क्या बताते हैं।
देखिए, जब मोदी जी पहला बार जीते थे तो हेमसागर और मालदा का एक क्रॉस मोदी वन निकाले थे हम चौदह में। और ये जब मोदी जी दूसरी बार जीते 2019 उन्नीस में तो मोदी टू आम जो है उस समय लंच किया गया उन्नीस में, और इसका नाम मोदी टू है। और ये इरविन और गुलाब खास का क्रॉस है। ये काफ़ी खूबसूरत आम है और काफ़ी अधिक फलता है। ये तो आप फल देखिएगा ना, अनगिनत फल इसमें आता है। और सोलह में ये गुठली था, इतना कम समय में ही ये दो साल के बाद ही ये फलना शुरू कर दिया। स्वादिष्ट भी है, छोटा पौधा होता है, किचन गार्डन में भी लगाने के लायक और टाउन में भी लोग लगाते हैं। और इस गाछ को करीब करीब इंडिया के या भारत के सभी स्टेट के लोग ले गए, दो चार किसान, दस किसान सभी स्टेट के, महाराष्ट्र के।
मो, मो, मोदी जी मतलब जब जब जीते तो फिर आप
हाँ, <laughs> चौबीस में फिर अगर मोदी जी जीतते हैं तो मोदी थ्री भी निश्चित रूप से विकसित किया जाएगा।
इसकी डिमांड है।
इसका तो काफ़ी डिमांड है मोदी टू का, चूँकि देख रहे हैं ना, विदेश का पहले कलर वैरायटी ज़्यादा आता था, अब भारतीय कृषि अनुसंधान से भी निकला हुआ है, लेकिन इसका फलन और स्वाद इतना बेहतरीन है कि ये रंगीन कलर का ये बादशाह ही बनने वाला आम है।
कलर अच्छा कलर भी अच्छा है।
कलर भी बहुत काफ़ी खाने में खूबसूरत है, मिठास है, काफ़ी खूबसूरत देखने में भी है।
खाने में फायदा है।
ये तो फूल को भी डिफीट कर रहा है, फूल से अच्छा लग रहा है। हाँ,
पौधा लेके भी जा रहे हैं कहीं।
पौधा तो काफ़ी लोग गुजरात से, महाराष्ट्र से, मध्य प्रदेश से, यूपी से, बंगाल से, सारे जगह के किसान लोग आते हैं, दो चार पौधा इसका ज़रूर लेके जाते हैं।
अच्छा।
और ऑनलाइन भी कभी-कभी हम ट्रेन से भेज देते हैं, जिनके स्टेशन जिनका नज़दीक रहता है रिसीव कर लेते हैं।
मांग होगी कि मोदी जी भी इसका स्वाद चखे।
तो मोदी जी तो अवश्य चखेंगे, इसलिए कि मोदी जी के क्षेत्र में बहुत से किसान ले गए हैं इस पेड़ को। अगर मोदी जी इस पेड़ का नहीं तो वो अपने पेड़ का भी खा लेंगे।
गुजरात।
तो जैसा कि अभी आपने सुना कि मैंगो मैन ने विस्तार पूर्वक अपने आम के बगान के बारे में सब कुछ बताया। उन्होंने बताया कि किस तरह से उन्होंने मोदी आम का उत्पादन किया, फिर मोदी टू आम का उत्पादन किया और अब अगर प्रधानमंत्री 2024 में जीत कर आते हैं तो वो एक बार फिर से मोदी थ्री आम को उगाने वाले हैं, ऐसा भी उन्होंने बताया। फिलहाल के इस वक्त के खबर में इतना ही, और भी ऐसे ही तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए हमारा चैनल ek news 24। हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और हमारे वीडियोज पसंद आते हैं तो शेयर जरूर कीजिए। धन्यवाद।